हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे। बहुत स्वागत है सुबह सुबह की इस दिव्यतम पावन वेला में आपके साथ। मैं हूं आपका एस्ट्रो फ्रेंड और आज बहुत प्यारे से विषय के साथ आपका स्वागत करते हैं। भगवान श्री गणेश की कृपा से कैसे अपने क्रोध पर नियंत्रण पाकर हम झगड़ों से बच सकते हैं। बहुत छोटी सी प्यारी सी ज़िंदगी और इस छोटी प्यारी सी ज़िंदगी में ऐसी स्थितियां अक्सर आ जाती हैं जब हम अपना आपा खो देते हैं। आज गोचर से हम आपको बताएंगे कि इंसान को क्रोध कब आता है, गुस्सा कब आता है। गोचर से किस ग्रह का किस नक्षत्र में संचरण आपको क्रोधी बनाता है, स्वभावतः उग्र बना देता है। आज छोटी सी जानकारी इस विषय पर भी हम देंगे। इसके अलावा आप सब जिस प्रकार से अपने दाम्पत्य जीवन को बचाने के लिए विवाह बाधा शांति यज्ञ, दाम्पत्य सुख प्रदाता यज्ञ में सम्मिलित हो रहे हैं, वो न केवल काबिल तारीफ है बल्कि यह भी लगता है कि आप जोड़ने में विश्वास रखते हैं। होना भी यही चाहिए, जीवन में होना भी यही चाहिए। बाबूजी कहा करते हैं, सुई बनो तलवार नहीं, जोड़ना सीखो। जीवन दर्शन की कुछ ये मार्मिक बातें होती हैं जो हम आप जिन बातों से एक उन्नति का मार्ग प्रशस्त करते हैं। चलिए पहले आज का पंचांग। भाद्रपद माह शुक्ल पक्ष दसवीं तिथि, चंद्रमा धनु राशि में, पूर्वाषाढ़ नक्षत्र सुबह दस बजकर चौंतीस मिनट तक, इसके बाद उत्तराषाढ़ नक्षत्र का आगमन। योग रहेगा आज शोभन। तदनुसार दिनांक 19 सितंबर दिन बुधवार। बुधवार का राहु काल होता है दोपहर बारह बजे से लेकर के एक बजकर तीस मिनट तक। राहु काल में कोई भी नया और शुभ काम नहीं करना चाहिए, अन्यथा कार्य बिगड़ जाते हैं। गुलिक काल का समय रहेगा सुबह दस बजकर तीस मिनट से लेकर के बारह बजे तक। सब कुछ कर सकते हैं, हर एक काम आपके बन जाते हैं। रखिए, आइए शुरुआत करते हैं आज के दिव्यतम कार्यक्रम की। पहले ग्रहों की चर्चा कर लेते हैं।
कन्या राशि में प्रवेश हो चुका है सूर्य बुध का, और कल हमने सिंह ही बोल दिया था क्योंकि सूर्य प्रवेश कर चुका था। एक्चुअल में लैपटॉप आजकल मैं यूज नहीं कर रहा हूँ तो उसमें कुंडली नहीं खोल पाता हूँ। बृहस्पति और शुक्र अभी भी चल रहे हैं तुला राशि में, चंद्रमा और शनि धनु राशि में, मंगल केतु मकर राशि में। आइए आगे बढ़ते हैं और बता देते हैं आपको राहु कर्क राशि में। सबसे पहले मेष वालों के लिए कि आज का पूरा दिन आपका कैसा बीतेगा, क्या करना है क्या नहीं करना है, ये सारी जानकारियां एक साथ। मेष राशि, बहुत अलग तरह का प्रभाव आपके साथ आज जुड़ जाएगा। एक उन्नति के रास्ते पर आप चलेंगे। धन की समस्त सकारात्मक स्थितियां आपके साथ आज पॉजिटिव भाव रखेंगी। कहीं उधार दिया हुआ धन था तो वो भी आज वापस मिलने के संकेत हैं। घर परिवार में मांगलिक कार्य संपन्न होगा। आज नई नौकरी के प्रयास सफल हो जाएंगे। आज मेष वालों को क्या करना चाहिए? आज बड़ों की बातों पर अमल करके कुछ उन्नतिदायक करिएगा। और नहीं क्या करना है, आज बाहर का भोजन अवॉइड करिएगा। ऑरेंज कलर शुभ है, पैंसठ प्रतिशत का भाग्य है। वृषभ राशि, रुके हुए कार्य आज पूर्ण हो जाएंगे। किसी बड़ी समस्या से मुक्ति के साधन मिलेंगे। धन की स्थिति आज बहुत अच्छी रहेगी। रुके धन की प्राप्ति दोपहर बारह बजकर पच्चीस मिनट के बाद कभी भी हो सकती है। सैलरी बढ़ सकती है आज। बॉस के साथ तालमेल अच्छा बैठेगा। अगर आपकी राशि वृषभ है तो किसी भी अजनबी की मदद से, कोई एक अजनबी की मदद से आज कार्य क्षेत्र में आपका दबदबा कायम हो जाएगा। वृषभ वालों को आज क्या करना चाहिए? आज ईश्वर के प्रति अपनी आस्था को अडिग रखिएगा। क्या नहीं करना है आज? आपसी व्यक्तिगत रिश्तों में आज खटास ना आने दीजिएगा। शुभ रंग लाल, भाग्य प्रतिशत तिरपन। मिथुन राशि, अचानक कुछ मुश्किलों वाला मौका आपके सामने आ रहा है।
इस मुश्किल भरे मौके को सकारात्मक रूप से लेकर के कदम बढ़ा दीजिएगा। अगर आपकी राशि मिथुन है तो आज अपने कार्य क्षेत्र में थोड़ा सा संयत रहने की आवश्यकता है, संयत रखने की आवश्यकता है। जल्दीबाजी, हबड़ तबड़ ये सब बिल्कुल नहीं करना है। चंद्रमा की धनु राशि में उपस्थिति, वो भी शनि के साथ उपस्थिति, वो भी आपके दसम सप्तम भाव में उपस्थिति, ये कहीं से भी कार्य क्षेत्र में आपको नुकसान दे सकता है। क्या करना चाहिए आज? दोस्तों पर भरोसा करिएगा। क्या नहीं करना है आज? आज माता पिता से ना उलझिएगा। शुभ रंग हरा, भाग्य प्रतिशत पचास। कर्क राशि, आपकी सोच आज आपको उन्नति दिला रही है, बहुत अच्छा फील करेंगे आज। किसी बड़ी समस्या से बाहर निकलने में आज कोई मित्र मदद करेगा। आज बड़े प्रोजेक्ट मिल सकते हैं। हर प्रकार की सिचुएशन आज आप हैंडल कर सकेंगे। अगर आपकी राशि कर्क है तो एक ऊंचाई को आप छूने जा रहे हैं। आज कर्क राशि वालों को कुछ विशेष प्राप्ति प्रकृति कराएगी। बहुत अच्छा फील करेंगे आप। क्या करना चाहिए? जब कोई मौका आए तो बिना विचार किए मौके को लपक लीजिएगा। और क्या नहीं करना है आज? दुश्मन को हल्का मत समझिएगा। शुभ रंग ऑरेंज, भाग प्रतिशत उनसठ। सिंह राशि, आज सिंह राशि वालों के लिए नई नौकरी की संभावनाएं बन रही हैं। व्यापार में आशातीत सफलता मिलेगी। कोई मित्र अपनी मदद, अपने संसाधनों से आपकी मदद करेगा। अगर आपकी राशि सिंह है तो आज पैतृक संपत्ति विवाद से मुक्ति की संभावनाएं स्वतः खुलने लग जाएंगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से यात्राएं भी आज लाभदायक होंगी। भाई के साथ थोड़ा सा विवाद और मनमुटाव की स्थिति बन रही है, लेकिन उस पर भी आप जीत पा जाएंगे अपनी बुद्धिमत्ता से, अपनी सहनशीलता से। आज सिंह राशि वालों के लिए गणपति बप्पा की कृपा आप पर आपके स्वास्थ्य के लाभ के रूप में दिखाई देगी। क्या करना चाहिए आज? दवाओं का सेवन बहुत समय से करिएगा। क्या नहीं करना है? स्वास्थ्य के साथ लापरवाही नहीं। ब्राउन कलर शुभ होगा। सत्तावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ। 57। कन्या राशि, आज कन्या राशि वालों को दो विशेष सावधानी बरतने की आवश्यकता है। किसी भी कागजात पर हस्ताक्षर करते समय, सिग्नेचर करते समय सोच विचार लीजिएगा। आज कोई आपको फंसा सकता है। सोचा कुछ और था और अचानक से कुछ और होने लग जाए तो समझिए स्थिति परिस्थिति प्रतिकूल है। अगर आपकी राशि कन्या है तो आपके अंदर का आज एक गहन व्यक्तित्व जागृत होगा। धनदायक स्थिति बनेगी आपकी। आज कन्या राशि वालों के लिए क्या करना चाहिए? दोस्तों पर भरोसा करना चाहिए। आज क्या नहीं करना है? आज पत्नी के साथ उलझना नहीं है। और जो बच्चे हैं, अविवाहित हैं, आज देर शाम तक घूमने ना जाएं। कन्या राशि वालों के लिए शुभ रंग काला, भाग्य प्रतिशत 61। तुला राशि, प्राप्ति कैसे होती है? आज दरवाजे अपने आप खुल जाएंगे। रिश्तों में थोड़ी सी मधुरता आएगी। दोपहर के बाद कोई मेहमान आपके घर आज आने वाला है। आज तुला राशि वालों के लिए प्रसिद्धि बेबी स्टेप से आपकी तरफ बढ़ रही है, धीरे धीरे। अच्छा समय रहेगा, अच्छा वक्त रहेगा आज तुला वालों के लिए। और आपके डिसीजंस नो डाउट आज बहुत अच्छे होंगे। कार्य क्षेत्र में बॉस आपकी पीठ थपथपाएगा। आज प्रमोशन और धन दोनों आ रहा है। क्या करना चाहिए? धैर्य रखना चाहिए। आज पेशेंस दिखाइएगा। क्या नहीं करना है आज? लड़ाई झगड़े से बचना है। और आज का ब्रह्मास्त्र देख लीजिएगा, जो झगड़े के ऊपर ही हम बताने वाले हैं। बादामी रंग शुभ है, छप्पन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृश्चिक राशि, अपने आप पर भरोसा, अपने आप को शाबाशी देना है। वृश्चिक राशि वालों के लिए लाभ के नए अवसर खुलेंगे। अगर वृश्चिक राशि वाला कोई व्यापारी वर्ग है तो उसके लिए आज थोड़ा सा क्रूशियल टाइम रहेगा। आज थोड़ा संयम रख करके और बड़े डिसीजंस टाल दीजिएगा। वृश्चिक राशि वालों के लिए विदेश से शुभ अवसर की प्राप्ति होगी। संतान पक्ष आज आपका बहुत मजबूत रहेगा। धन पक्ष आज आपका बहुत मजबूत रहेगा। बस बड़े फैसले टालने की आवश्यकता है। अगर आपकी राशि वृश्चिक है, कला और मनोरंजन क्षेत्र से है, तो उस क्षेत्र में भी आपको आज आशातीत सफलता मिलने जा रही है। गुलाबी रंग शुभ है, तिरपन प्रतिशत का भाग्य है। क्या करना चाहिए वृश्चिक वालों को? आज अजनबी पर भरोसा किया जा सकता है। आज क्या नहीं करना है? बहुत ज़्यादा मीठा आज नहीं खाना है। गुलाबी रंग शुभ, तिरपन प्रतिशत का भाग्य। धनुराशि, समय अनुकूल आपने बना लिया है और ये आपकी बुद्धिमत्ता है, ये आपकी बुद्धिमानी है और हमारा आपका साथ है। अगर आपकी राशि धनु है, साजिटेरियन, चंद्र राशि हम बताते हैं, ध्यान दीजिएगा, कहीं ऐसा हो कि आप सनसाइन से देखने लग जाते होंगे। वैसे इस पर भी मैंने कई शो किया है। आज धनु राशि वालों के लिए चमत्कारिक दिन रहेगा। माता पिता का साथ मिलेगा और स्वास्थ्य में विशेष लाभ मिलेगा। नया प्रयास सफल होगा, रिजल्ट पॉजिटिव आएगा। अगर आपकी राशि धनु है तो आज क्या करना चाहिए? अपनी खुशियों को साझा करना सीखिए। क्या नहीं करना है, मन में कोई बात दबा के नहीं रखना है। काला रंग शुभ, साठ प्रतिशत का भाग्य है। मकर राशि, आपके निर्णय आज सहायक होंगे, बड़े फैसले लिए जा सकते हैं। अगर आपकी राशि मकर है तो किसी बड़ी समस्या से आज मुक्ति हमारे आपके साथ की वजह से मिल जाएगी। कोई बहुत रुकावट तो नहीं है, लेकिन जो है उस पर आप पार पा सकते हैं। आज मकर राशि वालों के लिए बहुत शुभ दिन कहा जाएगा। चलायमान मन थोड़ा सा स्थिरता को प्राप्त करेगा, एक ठहराव महसूस करेंगे। आज मकर राशि वालों के लिए प्रसिद्धि अपने आप आपकी तरफ बढ़ रही है। क्या करना चाहिए आज? जल्दी से फैसले पर अमल कर देना चाहिए। क्या नहीं करना है? आज महिला मित्र पर विश्वास न करिएगा। हरा रंग शुभ, उनचास प्रतिशत का भाग्य, 49%। कुंभ राशि, शुभ दिन कहा जाएगा। लाभ स्थान पर चंद्रमा और शनि की उपस्थिति गुप्त शत्रुओं को आपकी तरफ बढ़ाएगा, लेकिन आप शत्रुओं पर हावी रहेंगे, इसीलिए शुभ दिन है। हो सकता है कि आज के दिन आप अपने आप को थोड़ा सा अकेला महसूस करें, लेकिन यह भी आपकी आंतरिक शक्तियों की वृद्धि में सहायक होगा। अगर आपकी राशि कुंभ है तो ज़्यादा तो नहीं उलझना है, लेकिन जितने में भी उलझेंगे ठीक ठाक उलझ जाएंगे। <laughs> दोस्ती यारी में आज क्या नहीं करना है, उलझने से बचना होगा। भाई आगाह करेंगे ना हम। और क्या नहीं करना है आज, आज लंबी यात्रा अवॉइड कर दीजिएगा। शुभ रंग स्लेटी, भाग्य प्रतिशत इक्यावन, फिफ्टी वन। अंतिम राशि मीन। आज मीन राशि वालों को मित्रता में बहुत विशेष फायदा होने जा रहा है। मीन राशि वालों के लिए आज के दिन नए प्रोजेक्ट अपने आप आगे बढ़ जाएंगे। कुछ बड़ी प्राप्ति की तरफ कदम बढ़ेगा, अनएक्सपेक्टेड प्राप्ति की तरफ कदम बढ़ेगा जो सिर्फ आपका होगा। दोस्ती यारी में आज विशेष लाभ आपको होने जा रहा है। आज मीन राशि वालों के लिए कला मनोरंजन क्षेत्र से जुड़े लोग, पॉलिटिक्स से जुड़े लोग, खेल दुनिया से जुड़े लोग जो सेलिब्रिटीज हैं और मीन राशि के हैं, उनको आज विशेष फायदा होगा। क्या करना चाहिए? फायदे की घड़ियों को सोचने में गंवाइएगा मत, लपक लीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? बड़बोलापन मत दिखाइएगा। शुभ रंग ग्रे, भाग्य प्रतिशत 50। चलिए अब बात कर लेते हैं आज के सक्सेस की की और उसके बाद झगड़े से बचने का ब्रह्मास्त्र। पहले सक्सेस की चार चुटकी चीनी लीजिए दाहिने हाथ में, चुटकी ऐसे बनाते हैं, दाहिने हाथ में लेना है, सर से तीन बार सीधा क्लॉकवाइज सीधा घुमाना है और किसी पौधे के नीचे डाल देना है। कीड़ों के लिए इससे केतु बैलेंस होता है और आज के पूरे दिन को बेहतर कर देगा। पूर्वाषाढ़ नक्षत्र का, उत्तराषाढ़ नक्षत्र का आज आपको विशेष लाभ अपने आप प्राप्त हो जाएगा। सक्सेस की एक ऐसी कुंजी होती है जिसे कभी भी पूरे दिन में किया जा सकता है, जब भी देखिए। ये नहीं कि आपने सुबह सुबह नहीं किया तो दोपहर को कैसे करें, दोपहर को देखा कर लीजिए, बचा समय आपका यूटिलाइज हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। आज का भाग्याक्षर मेष, छोटा ऊ वृषभ या मिथुन, चा अक्षर कर्क, झ सिंह, ना अक्षर कन्या, ढ ढक्कन वाला, तुला, ध अक्षर वृश्चिक, रा धनु, ख अक्षर मकर, का कुंभ, छ अक्षर मीन, सा। ये आपके अपने शुभ भाग्याक्षर हैं जो 24 घंटे आपकी हेल्प करते हैं, हर काम बना देते हैं, रुकावटों को दूर कर देते हैं। नोट करिए और फिर एंजॉय करिए। तो चलिए गणपति बप्पा की कृपा एक बार फिर से आप सब पर बरसाते हैं, हल्दी का कुछ खास चमत्कार दिखाते हैं और कैसे झगड़े को रोका जाए, क्रोध आने पर अनर्थ से बचा जाए। पहले हम बता देते हैं गुस्से का मेन कारण क्या होता है आज के ब्रह्मास्त्र में। देखिए, आपकी कुंडली का छठा, आठवां, बारहवां घर, छः, आठ, बारह और तीसरा, इन चार घरों के मालिक इन चार घरों के मालिकों के नक्षत्रों में जब चंद्रमा का संचरण होगा तो उस पल आपके क्रोध का ठिकाना नहीं होगा और क्रोध आपको अंदर से हिला करके रख देगा। ये क्रोध आपको अंदर से हिला कर रख देगा और आप कुछ अनर्थ कर बैठेंगे। क्या उपाय करना है? तीन तांबे के सिक्के लेने हैं, सब पर हल्दी का छिड़काव करना है, एक पीली रुमाल में बांध लें, तीन रात के लिए अपने सिरहाने रखें और चौथी सुबह किसी मंदिर में रख दें। ये प्रयोग कभी भी किया जा सकता है, गणपति में भी किया जा सकता है, श्राद्धों में भी किया जा सकता है, नवरात्रों में भी किया जा सकता है। मतलब ये ऑल टाइम का प्रयोग हम बता रहे हैं, लेकिन अभी गणपति के समय पर करना ज़्यादा श्रेयस्कर होगा। शुक्रिया, धन्यवाद आप सबकी इस प्यार के लिए। ये प्यार यूं ही बनाए रखिएगा। और अब आज से लगातार कितने तारीख तक हम लोग गाजियाबाद, दिनेश?
पच्चीस तक गुरु जी।
पच्चीस तक आप लोग हमसे गाजियाबाद मिल सकते हैं। इसके बाद हम सीधे पटना और रांची की तरफ प्रस्थान करेंगे, कूच करेंगे। और आप सबके इस प्यार के लिए हम बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। आप लोग की महाशुभ दिन की महाकामनाओं के साथ अपने एस्ट्रो फ्रेंड को अनुमति दीजिएगा और ये मोहब्बत कम मत होने दीजिएगा। नमस्कार, श्री राधे। आए दिन झगड़ा, आए दिन लड़ाई, हर एक पति पत्नी के जीवन में क्या यही एक सच्चाई है? जब देखो तब बेडरूम में गए नहीं कि फाइट शुरू, कभी सास की वजह से, कभी ननद की वजह से, तो कभी पापा की वजह से, कभी मम्मा की वजह से। क्या कारण है? अगर इस प्रकार की झंझावात से, तूफान से आप हर रोज दो दो करते हैं, देखिए कैसे लड़ रहे हैं। ये क्या है? उन्नीस नवंबर दिन सोमवार, तुलसी विवाह का दिन, एक ऐसा दिव्य यज्ञ करवाने जा रहा हूं जहां पर प्रकृति की इस प्रकार की नकारात्मक शक्तियों को भी परास्त करने का एक उद्यम करेंगे हम और आप मिलकर के। अगर इस प्रकार की दिक्कत आपके या आपके किसी भी रिलेटिव के जीवन में है तो बिना विलंब किए तत्काल कॉल करिए। नंबर्स याद है? बता दें? चलिए, बताना क्या है, नीचे लिखा है, पढ़ लीजिएगा। इन नंबर्स पे कॉल करके रजिस्ट्रेशन करवाइए और उन्नीस नवंबर को बाल बच्चों सहित आइए, पति पत्नी आए और इस यज्ञ का हिस्सा बन करके अपने दाम्पत्य जीवन को सफल और सुखद बनाएं। धन्यवाद, नमस्कार।
जय श्री राधे। AstroFriend Santosh Santoshi ji के द्वारा जन कल्याण और प्राणियों के खुशहाल जीवन के लिए एक महायज्ञ का आयोजन किया जा रहा है। इस महायज्ञ में हर एक हवन कुंड पर एक ब्राह्मण द्वारा आपकी कुंडली के ग्रहों के अनुसार मंत्र जाप और आहुति की व्यवस्था होगी। हमारा उद्देश्य जन कल्याण के साथ साथ राष्ट्र निर्माण और कल्याण भी है, जिसके लिए अलग से कुंड और ब्राह्मण निर्धारित किए जाएंगे जो संतोषी जी के मार्गदर्शन में मंत्र जाप करेंगे। इस आयोजन का हिस्सा बनने के लिए आप हमारे दिए गए नंबर्स पर कॉल और व्हाट्सएप के द्वारा पूरी जानकारी ले सकते हैं और अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। हमारे नंबर्स हैं nine five six zero four four seven zero zero zero, nine nine one zero two nine one eight five zero, nine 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 zero two four zero nine nine. Delhi और एनसीआर में रहने वालों के लिए खुशखबरी, आप अपना रजिस्ट्रेशन हमारे कार्यालय पर आकर भी करा सकते हैं। हमारा पता है B thirty five G M one, Shalimar garden extension two, Sahibabad, Ghaziabad, Uttar Pradesh. यज्ञ के लिए रजिस्ट्रेशन पहले आओ पहले पाओ के आधार पर होगा।
हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।